दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोगों ने कमेंट किया है कि सर बड़े साइज़ के जो पीडीएफ होते हैं उनका साइज़ हम लोग कम कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग यही जानने वाले हैं कि आप बड़े से बड़े पीडीएफ का साइज़ कम कैसे कर सकते हैं। आप चाहें तो pdf ka size केबी में भी कम कर सकते हैं और एमबी में भी कम कर सकते हैं। सबसे आसान तरीका इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप पीडीएफ के साइज़ को reduce कैसे कर सकते हैं। और कमाल की बात तो ये है कि ये काम आप अपने मोबाइल फ़ोन से और कंप्यूटर, लैपटॉप जो भी आपके पास है किसी भी डिवाइस से आसानी से कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE SHARE SUBSCRIBE तो आप जरूर करिएगा। जैसा कि आप देख सकते हो, कंप्यूटर जीके के नाम से हमने एक यहाँ पर पीडीएफ को सेव किया है जिसका साइज जो है 12 एमबी से भी ऊपर है। इसका साइज जो है हम कम करके आपको दिखाने वाले हैं। आपके पास कोई भी पीडीएफ है, चाहे वो 20 एमबी, 40 एमबी, 100 एमबी का, कितना भी एमबी का पीडीएफ है, उसके साइज को आप इसी तरीके से कम कर सकते हो। तो इसके लिए आपको क्या काम करना है कि अगर आप मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके अंदर आप गूगल ओपन कर लीजिए, और अगर आप कंप्यूटर या फिर लैपटॉप इस्तेमाल कर रहे हैं तो कोई भी एक ब्राउजर ओपन कर लीजिए। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको उसके अंदर जो है गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको इसके अंदर लिखना है पीडीएफ रिसाइज। जैसे ही आप पीडीएफ रिसाइज लिख करके सर्च करेंगे तो ये जो पहली वेबसाइट मिलेगी आपको इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है। वैसे नीचे भी जितनी वेबसाइट दी गई हैं इनका भी आप इस्तेमाल करके पीडीएफ को रिसाइज कर सकते हो, यानी पीडीएफ के साइज को कम कर सकते हो। लेकिन हम जो है पहली ही वेबसाइट का इस्तेमाल करेंगे। हम पहली वेबसाइट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर आपको अपनी पीडीएफ फाइल को कंप्रेस करने के लिए सबसे पहले अपनी पीडीएफ फाइल को सिलेक्ट करना होगा। तो पीडीएफ फाइल को सिलेक्ट करने के लिए हम इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जहां पर भी आपने पीडीएफ फाइल को रखा है वो लोकेशन चुनेंगे और जिस नाम से आपने सेव किया है उस नाम को आप जो है पीडीएफ को सिलेक्ट कर लीजिएगा। देखिए ये हमारी पीडीएफ है और इसको सिलेक्ट करने के बाद ओपन पर हम क्लिक करेंगे। पीडीएफ हमारे सामने इस तरीके से खुल करके आ जाएगी और यहाँ पर आपको जो है कंप्रेस का लेवल दिखाई देगा, जिसमें आपको कुछ भी छेड़खानी नहीं करनी है, जो सिलेक्ट है वही सिलेक्ट रहने देना है। नीचे की साइड में आपको जो है कंप्रेस पीडीएफ का एक बटन दिखाई देगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद जो है आपका पीडीएफ यहाँ पर अपलोड होना शुरू हो जाएगा। थोड़ा देर तक वेट करना है आपको जब तक ये पीडीएफ आपका अपलोड होता है। अगर आपका ये पीडीएफ थोड़ा बड़ा है तो थोड़ा सा ज़्यादा समय लग सकता है और अगर छोटा सा है तो जल्दी से ये अपलोड यहाँ पर हो जाता है। जैसे ही आपका जो है पीडीएफ यहाँ पर सक्सेसफुल अपलोड हो जाता है तो इसके बाद जो है ये कंप्रेसिंग का प्रोसेस चलता है और कुछ ही देर बाद जो है ये कंप्रेस भी हो जाता है। जैसा कि आप देख सकते हो ये 12 एमबी से ऊपर का पीडीएफ था, और अभी के टाइम में ये 709 KB का पीडीएफ बन चुका है और ये पीडीएफ जो है ऑटोमेटिक यहाँ पर डाउनलोड भी हो चुका है, नीचे की साइड में आप देख सकते हो। अगर डाउनलोड नहीं होता है तो आप डाउनलोड कंप्रेस पीडीएफ पर क्लिक करके इस फाइल को जो है डाउनलोड कर सकते हो। इसी तरीके से दोस्तों अगर आपके पास 40 एमबी का, 50 एमबी का, 100 एमबी का, 200 एमबी का पीडीएफ है तो उसके साइज को आप कम कर सकते हो, केबी में भी कर सकते हो और एमबी में भी कम कर सकते हो। और दोस्तों ये जो पीडीएफ आपका डाउनलोड हुआ है ना, ये आपका जो है दिस पीसी फोल्डर के अंदर एक फोल्डर होता है डाउनलोड का, इसी फोल्डर के अंदर आपको ये जो है पीडीएफ डाउनलोड होकर के मिल जाएगा। आप देख सकते हो यही पीडीएफ जो है अभी हमारा कंप्रेस हुआ है, यानी कि इसी पीडीएफ का हमने साइज कम किया है। इस पीडीएफ का साइज देख सकते हो 709 केबी है और जो हमने डेस्कटॉप पर पीडीएफ रखा है इसका साइज जो है मैं आपको दिखा देता हूँ। प्रॉपर्टीज़ में हम लोग चलते हैं और इसका साइज देख सकते हो 12.3 एमबी है। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी भी पीडीएफ का जो है साइज कम कर सकते हो। यही सेम काम आपको मोबाइल फ़ोन से भी करना होता है और कंप्यूटर लैपटॉप से भी करना होता है, जो मैंने आपको बताया है। उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि उनका भी फायदा हो सके। चैनल पर अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।